करते हैं स्टार्ट इयर वन का चलिए और वो भी मैं एक स्टेट्मेंट बना दिया ना जहां मैंने अब्जॉप्शन का या मार्जनल का तो फट्डा के लिए रोजागा अच्छा इसके अंदर यह यह चीज़े था जो के लिए ना था चलिए सर सबसे पहले लेते हैं सेल्स सेल्स सर सेल्स है हमारा यूनिट के टर्म्स में येर वन कर रहा हूं है दस हजार और एक यूनिट सेल्स है सेलिंग प्राइस फाइब पॉइंट टू तो फाइब पॉइंट टू के हिसाब से दस हजार पचास हजार तो बावन हसाब ये मैं एबजॉप्शन के हिसाब से कर रहा हूँ एबजॉप्शन के हिसाब से ठीक है अब ले लेते हैं प्रड़क्शन कास्ट चलिए सर थोड़ा इधर शैडो है मैं फटा फट कैसे लो प्रड़क्शन कास्ट सबसे पहले वेरियेबल कास्ट कितने रुपए सर 1.25 कितने यूनिट पॉड यूस क्या एक पच्चस पटा फट जवाब दे दीजिए इसके बाद fix कास्ट भी ले लेंगे सर फिक्स कास्ट तो fix ही रहेगा न तो fix कास्ट हमारा दे रखा है 2.25 ये है fix प्रड़क्शन कास्ट पर ये ठीक है इसको multiply करके बताईए क्या आता है कह रहा है सर अच्छा वन लैक यूनिट है तो वन लैक यूनिट है तो that is एक जिरो और पांच भी स्थीक है बताईए multiply कर ये 156,5,250 multiply कर दीजिए fix cost अभी देखते हैं अभी क्या करना है शाक्षी पहले मुझे variable बताईए 156,520 मैं वही देख रहा था 156 अब ये जो fix cost है ना ये normal capacity पर है यानि इतने capacity होगा तो जाके हमारा ये fix cost होगा समझ मैं ही बात आपको और हमारा fix cost जो absorption costing होता है न हमारा पहले हम समझ लेते हैं कि कब हमें fix cost में क्या लेना है और कब हमें fix cost के अंदर कितने amount को लेके चलना है variable के case में और absorption के case में तो आपको एक बात बताया था under recover over recover है न तो simply बात देखें तो हमारा fix cost जो है न वो आ रहा है देड रुपे का सर देड रुपे का कैसे देड लाख है unit याद हो तो देड लाख unit दो लाख पच्च्छ अजार divided by देड लाख unit यादि सर 1.5 का होगा तो अगर 1.5 के हिसाब से देखा जाए एक लाख पच्च्छ अजार into में 1.5 यादि हमारा fix cost जो खर्चा हुआ वो हुआ that is 156,250 नहीं नहीं कितने का बताया था 187,500 ये खर्चा हुआ जबकि होना ये चाहिए था तो हमारा क्या हो गया ये अंडर हो गया फर्चा था ज़्यादा होना चाहिए कम हुआ तो अंडर वाला last में जो भी difference amount आ रहा होगा उसको last में जोड देंगे अभी देख लेना मैं जोड के दिखाँगा ये आगे हमारा cost of सर जोड लीजिए बताईए फटाफट cost of production सर cost of production बता दीजिए बताईए क्या आगया सर अंडर 37 अच्छा ठीक है आप total करके बताईए cost of production इतने मैं add less कर लेता हूँ add opening stock less closing stock closing stock closing stock देखेंगे और ये एक चीज़ ध्यान मैंने नहीं दिया ये जन्वरी का है that is ये opening stock opening stock तो देखेंगे रखेंगे तो मैं दिमाग क्या लगान 27,500 अब ये unit 10,000 है यहां निकाल लेते हैं cogs is equal to opening stock plus मैं production minus closing stock sir sales कितने unit है sir sales है 1,000,000 sir opening stock 10,000 sir production 1,000,000,000 minus closing 10,000,000,000,000,000 कितने हो गए है 1,000,000,000 35,000,000 तो 35,000 आ जाता है हमारा closing stock समझेगा 35,000,000 आ गया हमारा closing stock तो 35,000 into में rate ले लेंगे sir rate कैसे आएगा आप बता दीजे मुझे cost of production क्या बन रहा है तो जवाब दे दिया मुझे opening stock closing stock भी निकाल के दिखा दिया मुझे शाक्षी ने और जब हम इसको solve कर लेंगे तो आजाएगा COGS और सर, COGS जो आ रहा है वो 275 सब add list करके इसके अंदर हम add कर देंगे under recover सर, under recover कितना था? 37,500 कैसे निकाला हमने under recover इधर देखिए सर, 2,25,000 माइनस में 187,500 यह से आए चलिए सर fix cost हो चुका और कुछ तो है नहीं यह आगे total cost total cost क्या है total cost बताइए आप total cost बताइए फिर मैं निकाल लेता हूँ profit profit is equal to sales minus VC देखिए format थोड़ा बहुत उपर नीचे है लेकिन करने का तरीका यही रहेगा हम यहीं symmetric format फॉलू कर रहे है सर, TC हैगा 3,12,500 minus कर दीजिए VC sales में से 3,12,500 तो आजाएका सर हमारा profit 2,00,000 7,500 तो मैंने ना एक absorption वाला करके दिखा दिया ऐसे ही आप कर लेंगे variable वाला और दूसरे साल का भी हो जाएगा हो जाएगा या नहीं फटा फट बता दीजिए